सबका सपना होता है डॉक्टर बना पर डॉक्टर कैसे बने यह जाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं सब्सक्राइब करेंगे कि कम समय में रिवीजन कैसे करें बहुत बार मेरे पास मेल आता है कि सर समय बहुत कम है और हमने अल्मूस्ट फिप्टी और सिक्स्टी परसें अपने कोर्स को खदम कर लिया है सर अब हम लोग रिवीजन करना चाहते हैं बट अब क्या करें कि जो भी हमारा सिलेबस बचा हुआ है वह कंप्लीट करें या हम जो है स्टार्टिंग से रिवीजन करना है स्टार्ट कर दें तो ऐसे अगर आपके पास क्वैरी है और आप चाहते हैं कि आपका भी यही प्रश्ण है कि आपका 50 और 60 परसेंट कोश्ट्ट जो से वह कंप्लीट हुआ है और आप चाहते हैं कि आगे प्रोसीड करें या अब रिवीजन स्टार्ट कर दें तो ऐसे मन में ख्याल है तो यह वीडियो आपके लिए ही डेडिकेट है पूरा स्टार्टिंग से देखेगा और एंड तक देखेगा इस पूरी वीडियो में मैं बताऊंगा कि कम समय में कैसे रिवीजन को कर सके हैं और जादा से जादा रिवीजन को कैसे कर सकते हैं तो सबसे पहले बात आती है कि आखिर यह रिवीजन क्या है और इस रिवीजन को करना क्यों important है और क्या ऐसा नहीं है कि पहले एक बार course खदम कर लें और फिर से रिवीजन स्टार्ट करें तो तीनों-चारों मुद्दे पर हम बहुत ही बहतर तरीके से डिसक्स करेंगे तो सबसे पहले बात करते हैं कि रिवीजन क्या है रिवीजन का मतलब ही होता है कि किसी भी चीज को दोहराना रिवीजन का अर्थ है अगर आप डिक्सिनरी में देखेंगे दैडिस दोहराना यानि जो भी आपने पढ़ा है अगर उसे आप एक बार फिरसे रिपीट कर लेते हैं फिर से एक बार रिपीट कर लेते हैं लौर इनिया कम से कम तीन से चार बार अगर दोहरा लेते हैं चीजों को तो जो है आपके conscience mind में fit हो जाता है मतलब वो जो चीजी होती है वो बहुत ही बहुतर तरीके से आपके दिमाग में fit हो जाती हो और उसको बहुत ही असानी से आप recall कर सकते हैं और उससे related application और question खासकर MCQ बहुत ही असानी से किया जा सकते है मैंने बहुत सारे toppers के interview लिये है और बहुत सारे बच्चों के selection हुए है मेरे through और जब भी आप उस video को देखेंगे या मैंने उन सबसे बात किया है तो सबसे common चीज लगा है that is revision वो कहते थे सारे बच्चे कहते हैं जो आज कल medical college में है आज second year, third year में है तो सबसे जो मुख्य बाते थी उनके पूरे curriculum में पूरे पढ़ाई में, पूरे तियारी में that is revision उन्होंने starting से ही revision को बहुत ही एक importance दिया है अपने पढ़ाई में तो अगर आप भी topper बनना चाहते हैं अगर आप भी doctor बनना चाहते हैं और आप भी चाहते हैं कि अपने neat में बहुत ही बहुत ही बहुत तरीके से perform करें तो revision आपके लिए बहुत ही important है तो अगर आप इस dilemma में हैं कि एक बार course ख़तम कर दिया जाए और फिर से उसके बाद revision किया जाए तो मुझे लगता है कि यह सही approach नहीं होगा आप जो भी पढ़ रहे हैं उसको सांसांत revision करें यानि जो भी आप आज आपने पढ़ा है तो उसको तुरंत instant within 24 hour revision करना बहुत ही जरूरी है और जैसे एक बार चाप्टर ख़तम हो गया फिर आप दूसरे चाप्टर में move करें तो जब भी आप next day जब भी पढ़ें तो आप previous day में जो भी आपने पढ़ा है उसको revise जरूर करें तो क्या तरीका क्या से होना चाहिए कैसे revise करें तरीका जो बहुत ही बेटर आउटपूट आ जाए वो क्या करना है आपको revision मतलब आप पढ़ने से different है यानि revision हम किसे कहते हैं जो कि आपने पूरा चीज अच्छे से समझा है और उसको आपको दोहराना है फिर से repeat करना तो क्या किजिए लेट सपोस्ट कि आपने जो है human reproduction पढ़ा पूरा अच्छे से दो-तीन बार रीड किया और उसको revise करना है तो कैसे revise करें तो आप क्या कीजिए कि अपने study table पे वो बुक किया नोट जो जिससे आपने पढ़ा है पूरा दो-तीन बार पढ़ा है उसको open कर दीजे open करने के बाद आँख को करिए बन और बन करने के बाद पढ़िए कि आप recall कीजे दिमाग में कि आपने पहला line कौन सा पढ़ा था फिर second line कौन से पढ़ा था कौन सा डाइग्राम था फिर क्या था क्या था ऐसे recall करना है दिमाग को थोड़ा कस्द देना है जब तक आप दिमाग को pressurize नहीं करेंगे कि recall करना है तो आप पढ़ते रहें मतब कि आपने जो starting से जो भी चीजों पढ़ा है अच्छे से दो तीन बार पढ़ा है और revision भी अगर ऐसे करें तो फिर वो फाइदा नहीं होगा आप दिमाग को बताना है कि आपको याद करना है तो चीजों को कैसे याद करेंगे तो आपको क्या करना है कि ध्यान से पढ़ना है फिर से एक बार पढ़ना है और फिर से ऐसा हीJe rooting करना है ठीके तो turi Fridays ऐसे करेंगे तो जब आप ऐसे來 members करने लगेंगे तो आपके पास बहुत ही कम time रहेगा कंầ है और कम time में बहुत ही जदह ज़्याद bullish को क्या करना है कि कोर्स जितना भी हो रहा है उसको चलने दीजे जैसे भी आपका आपने जो भी सेट कर रखा होगा अपना गोल और साथ के साथ आपको रिवीजन करना बहुत ही ज़रूरी है अगर आप रिविजन नहीं करेंगे तो बहुत सारा चीज छूट जाएगा आपका और recall भी नहीं कर पाएंगे तो जो भी वैसे अभी से यादत बना लिजी कि जो भी पूरे दिन में आपने पढ़ा है उसको पूरा दिन जब आपका कंप्लीट हो जाए जब आप सोने जा रहे हैं तो एक दो गुंटा पहले सारे चीज़ को एक बार recall किजिए और फिर next day जब को पढ़ने जा रहे हैं तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप पूरा next topic पढ़ते गए ठीक है पहले क्या करना है कि जो भी आपने last previous day में जो भी पढ़ा है उसको एक बार अच्छे से revision करें और फिर next आपको move करना है कभी भी हड़बडी नहीं में चानी है कि मुझे course खतम करन और फिर जब हम revision करेंगे तो यह approach बहुत ही गलत हो जाएगा ऐसा कभी नहीं होगा कि आप 100% course को बहुत अच्छे से complete करें और तब आप revision करेंगे तो ऐसा बहुत ही मुझकिल रहता है तो इसलिए साथ के साथ revision करते रहें और बिल्कुल घबडाये मत मैं आपके साथ हूँ और समय समय पे आपको important tips और tricks देता रहूँगा कि कैसे बहतर करना है कैसे चीजों को करना है बहुत बार मेरे से mail आते हैं कि सर जो है morning time बहुत ही बहतर होता है पढ़ और 8 बज़े उठते हैं और उससे में इतना आलस रहता है कि 10 बच तक तो आलस ही जाता है फिर जो है हम लोग थोड़े एक्टिव रहते हैं और फिर दो तीन बज़े के बाद फिर से नीद आने लगती है तो सुबह उठने का क्या तरीका है नेक्स वीडियो में मैं आपको एक साइंटिफिक मैथड बताऊंगा जिससे आप 100% सुबह उठी जाएंगे कोई भी नहीं रोक सकता है आप 100% उठेंगे उठेंगे वीडियो नेक्स आएगी और रिवीजन जो है आप साथ के साथ जरूर रिवीजन करें रिवीजन का बहुत ही बड़ा रोल होता है जो भ बिना रिवीजन किये है सफल नहीं हो सकते हैं इसलिए रिवीजन बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप भी रिवीजन कीशे और जो भी क्वाईरी है जो भी डाउट है बेहिचा कामेंट बॉक्स में लिख सकते हैं इस वीडियो को लाइक जरूर कीज़ेगा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीज़े ताकि वो भी समझ सकें कि रिवीजन का क्या इंपॉर्टेंस है बहुत बहुत धन्यवाद थेंकी सो मच